हाई गाइज वेलकम तो माइन व्लोग मैंने आप लोगों के लिए बोया का माइक मंगा लिया है कि कि आप सभी लोग कहते हैं कि क्वाल्टी आवाज की क्वाल्टी अच्छी नहीं आ रही है तो मैंने का चलो भाई आप लोगों के लिए अच्छी क्वाल्टी बनाने के लिए लिए दाहए बोया का माइक्रोफॉन ओन्र अब उसके अन्वोक्सिंग कर कि आ बोगो दिखाएंगे यह विद्धियो के लाश्ट में देखें विद्धियन का कि मै। उनलाइन फनी फिलिप काड T कि कि काद पासे धिम द्रिबा होता है इसके अंदर ही आता है जो इस तरीके का इसका बॉक्स होता है ब्रान्ड बोया मिलती है पर ब्रान्ड बंड ब्रा या मिलती है देखते हैं ओर्जिनल है या फेट है किस तरीजेगा है इसके अंदर कुछ गाइड्स मिलते हैं बोया ब्राइंट के इसके अंदर कुछ गाइड्स मिलते हैं लेदर में होता है लेदर बैड इसके अंदर भी बोया का ब्राइंड लिकलता है इसके 20 मेटर की जे केबिल होती है हाँ पर देखिए उपर करोगे तो केमरा बीच में उख हो जाएगा नीचे स्मार्टफून में इस तरीके शुबर्थ करता है इस तरीके शुबर्थ करता है यह जो इसके अंदर कुछ लग जाती है इसमें इससे नॉइस नहीं आती है बड़ी हावाज आती है बिलकुल नॉइस नहीं आती है बिलकुल ले बड़ी हावाज बड़ी तरीके से वर्क करता है आपको इसमें लगाना है इस तरीके से इस तरीके से आप किसी बड़ी डेट में आप यूज कर सकते हैं इसका लेदर का पोकेट है बड़ी आया है इस पर भी ब्रैंडिंग पड़ी हुए गोया के अंदर चे होती है एक चिम्ती इसको कॉलर में आप लगा सकते हो जेक आता है शेल इस तरीके का सेल होता है गड़ी वाला सेल होता है इसको आप यहां पर इस तरीके से खोल के यहां पर लगा सकते हैं आद में आप कर सकते हैं कि अज़िए कि काम भी बहुत अच्छा करता है यह पॉलर में लग जाती है इस तरीके से यहां पर लगके अटेश हो जाती है को लाइश लगे अनबॉक्शिंग और इसमें अनबॉक्शिंग करते समय किया बाद जो है मैंने फून से रिकूड की थी और लास्ट में और इस ट बोया का माइक्रोफोन को इसे रिकॉड की थी यह कितना अलग-अलग है